आज हम पढ़ रहे हैं menstrual cycle के बारे में। तो menstrual cycle क्या होता है, menstrual cycle की फेजेस क्या होती है, menstrual cycle में कौन कौन से हार्मोन वर्क करते हैं एंड इसके अंदर कौन सी चीज़ कहाँ इफ़ेक्ट करती है, कौन कौन वर्क करते हैं, वो सब चीज़ें हम पढ़ेंगे। तो menstrual cycle, menstrual cycle एक ब्लीडिंग साइकिल है क्योंकि इसमें ब्लीडिंग होती है, जो एक साइकिल मतलब एक एक निश्चित टाइम के अंदर वो होती है, तो इसलिए इसको हम ब्लीडिंग साइकिल बोलते हैं। तो पढ़ रहे हैं। Menstrual cycle is a visible manifestation. Visible manifestation का मतलब विजिबल मतलब ब्लीडिंग बाहर आएगी, वो हमें दिखेगी, तभी वो एक मेस्ट प्रॉपर नॉर्मल menstrual cycle माना जाएगा। तो एक विजिबल मैनिफेस्टेशन है ऑफ साइक्लिक फिजियोलॉजिकल। फिजियोलॉजिकल क्यों बोला गया है इसमें? वो कोई डिजीज़ नहीं है, वो कोई अबनॉर्मलिटी नहीं है, ये एक फिजियोलॉजिकल साइकिल है जो कहाँ होता है, यूटेराइन में। यूटेराइन ब्लीडिंग ड्यू टू किसके कारण होता है, shedding ऑफ endometrium. जो uterus की जो अंदर अंदर वाली लेयर है उसकी शेडिंग ऑफ होती है हर मंथली। तो इसमें क्या बोला गया है कि विजिबल मैनिफेस्ट यानी ये दिखता है अपन को, साइक manifestation of cyclic physiological uterine bleeding. ये एक साइक्लिक फिजियोलॉजिकल यूटेराइन ब्लीडिंग बता दिया क्योंकि इसमें uterus की endometrium shed ऑफ होती है, bleeding due to shedding of endometrium, ठीक है। एंड आउटफ्लो, आउटफ्लो का मतलब बाहर आती है थ्रू द वेजाइना, वेजाइना के थ्रू ये बाहर आती है due to invisible intro interplay of hormone, कि इसमें कुछ हार्मोन वर्क करते हैं इसलिए ये एक हमें ब्लीडिंग देखने को मिलती है, उसको क्या बोलते हैं, menstrual cycle बोलते हैं। अब अपन बात करेंगे कि इसमें कौन कौन से हार्मोन या ये किसके कारण होती है, होता है। तो ये पहले HPO Axis mainly by, मतलब ये किसके कारण होता है, HPO axis. HPO axis का क्या मतलब है, मेनली इसमें तीन अपने जो ग्लैंड है वो वर्क करती है, हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी ग्लैंड और ओवरी। इनके द्वारा सिक्रेट होने वाले हार्मोन है वो ही हमारे menstrual cycle को रेगुलेट करना, मेंटेन करने का काम करते हैं। तो हम पढ़ रहे हैं कि हाइपोथैलेमस, हाइपोथैलेस, हाइपोथैलेमस से गोनेडोट्रोपिन रिलीजिंग हार्मोन जो मतलब हाइपोथैलेमस में हार्मोन होता है गोनेडोट्रोपिन, वो क्या करता है, रिलीज होता है। और ये कहाँ काम करता है, पिट्यूटरी, पिट्यूटरी ग्लैंड है उस पर काम करता है और उससे सिक्रेट करवाता है ये गोनेडोट्रोपिन्स। और ये गोनेडोट्रोपिन्स किसको बोलते हैं, L H and F S H दोनों को मिला के गोनेडोट्रोपिन बोलते हैं। अब ये गोनेडोट्रोपिन यानी एल एच और S H, F S H कहाँ जाते हैं, ओवरी पे जाते हैं और इसको इस पे एक्ट करते हैं। तो फिर ओवरी क्या करेगी, ओवरी दो हार्मोन सिक्रेट करती है, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रोन। तो इसमें हमें क्या सम-, समझने को मिला है, ये मिला है कि ये करते तो ये तीनों है, बट ये तीनों तो करते हैं लेकिन इसमें ये खुद काम नहीं करता। कि ये नहीं कि ये पिट्यूटरी ग्लैंड खुद करेगी, ये पिट्यूटरी ग्लैंड ये गोनेडोट्रोपिन और ओवरी से काम करवाएगी। मतलब इसमें menstrual cycle में जो मेन हार्मोन्स अपना रोल प्ले करते हैं वो है L H, F S H, estrogen and progesterone. जो अपन आगे पढ़ेंगे वो वैसे वैसे आ जाएगा। और पिट्यूटरी में ये गोनेडोट्रोपिन है वो एंटीरियर पिट्यूटरी से रिलीज होता है। ये है HPO Axis. तो एक बार पढ़ लेते हैं वापस से क्या पढ़ा अपन ने। अपन ने पढ़ा कि menstrual cycle एक विजिबल मैनिफेस्टेशन होता है जो साइक्लिक फिजियोलॉजिकल यूटेराइन ब्लीडिंग होती है due to shedding of endometrium, endometrium के shedding ऑफ होने से and outflow through the vagina, vagina के थ्रू, और ड्यू टू होती किसके कारण है, हार्मोन के इंटरप्ले के कारण होती है। हार्मोन इसमें जो रोल प्ले करते हैं वो कौन कौन से, HPO Axis, HPO Axis के बारे में अपने पढ़ लिया। अब आता है केटामेनिया, कि केटामेनिया क्या होता है। केटामेनिया जो इस ब्लीडिंग, मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग है, इसको ये बोलते हैं केटामेनिया। मंथली यूटेराइन ब्लीडिंग मतलब जो नॉर्म, नॉर्मल नहीं, मंथली यूटेराइन ब्लीडिंग होती है उसको अपन बोलते हैं केटामेनिया। अब अपन पढ़ेंगे कि ये इसके मतलब जो नॉर्मल menstrual cycle होता है उसके क्राइटेरिया क्या होता है, मतलब ये उसको वो होगा तो कैसे कैसे होगा। तो इसके लिए अपन को तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है। फर्स्ट, पहले तो होता है कि HPO Axis must be actively coordinate, कि जो HPO Axis अपन ने पढ़ा था वो हार्मोन, जो हार्मोन है वो एक कोऑर्डिनेट एक्टिवली काम करना चाहिए, तभी अपना menstrual cycle regular, regular maintain रहेगा। फर्स्ट क्राइटेरिया समझ में आया। फिर है outflow tract must be patent, मतलब जो अपन ने पढ़ा था कि ये ब्लीडिंग होती है थ्रू the vagina, तो ये आउटफ्लो ही तो है एक तरीके का menstrual cycle को बाहर निकालने के लिए, ये ब्लीडिंग को बाहर निकालने के लिए, तो ये पेटेंट होना चाहिए। इसमें पेटेंट कब नहीं होता, इसमें दो कंडीशन होती है।
फर्स्ट कंडीशन है वेजाइनल एट्रेशिया या वेजाइनल में से मतलब इसका ये पेटेंट आउटफ्लो नहीं हो पाता, इसका जो वे है वो इसमें कुछ अलग ये मतलब अबनॉर्मलिटी होती है वेजाइना में, ये प्रॉपर इसका आउटफ्लो नहीं होता। एक होता है एजेनेसिस। एजेनेसिस का मतलब होता है ए मतलब अब्सेंट, जेनेसिस मतलब डेवलपमेंट, वेजाइना का डेवलपमेंट ही नहीं हो पाया। तो या तो HPO Axis मतलब रेगुलर नहीं है या मेंटेन नहीं है तो menstrual cycle सही नहीं होगा, या आउटफ्लो ट्रैक सही नहीं है, पैटर्न नहीं है तब, या फिर सारे हार्मोन काम कहाँ ज़्यादा काम कहाँ करेंगे, endometrium, uterus के endometrium जो अंदर वाली लेयर होती है उस पर काम करेंगे। तो endometrium must be responsive for ovarian hormone. Ovarian hormone कौन से कौन से, एस्ट्रोजन एंड प्रोजेस्ट्रोन से ये रिस्पॉन्स करनी चाहिए। ये endometrium है वो ओवरी हार्मोन पर रिस्पॉन्स करेगी तभी अपना जो ब्लीडिंग साइकिल है या menstrual cycle है वो रेगुलर होगा। अब अपन पढ़ेंगे की पॉइंट ऑफ menstrual cycle. एक बार मैं इसे आपको बता देती हूँ फिर पूरा पढ़ाऊँगी। की point of menstrual cycle, eumenorrhoea. Eumenorrhoea किसको बोलते हैं? जो नॉर्मल menstrual cycle है उसको ही यूमेनोरिया बोला जाता है। अब बोला है duration of normal menstrual cycle. जो नॉर्मल menstrual cycle होती है वो अट्ठाईस दिनों की मानी जाती है। ये बत्तीस की भी हो सकती है, ये पैंतीस की भी हो सकती है, उससे ज़्यादा है तो उसको अपन अबनॉर्मलिटी में गिन लेंगे। फिर है शॉर्टेस्ट साइकिल में भी, शॉर्टेस्ट मतलब नॉर्मल जो menstrual cycle होता है वो अट्ठाईस दिन का होता है, लेकिन अपन कि किसी के अट्ठाईस दिन का नहीं है तो छब्बीस दिन तक हो सकता है, उसको अपन नॉर्मल मानेंगे। छब्बीस से कम होते ही उसको अबनॉर्मलिटी में आ जाएगा। वह लॉन्गेस्ट हो सकता है बत्तीस डे तक। अच्छा सॉरी, मैंने पहले आपको गलत बता दिया, बत्तीस डे तक लॉन्गेस्ट हो सकता है। फिर है blood loss in menstrual cycle is, कि जो ब्लीडिंग होती है menstrual cycle में तो उसमें कितना ब्लड लॉस होता है, तो उसमें होता है बीस से अस्सी M L. Average blood loss पूछ ले अपन को, जैसे कंपटीशन एग्जाम में अपन को बीस भी नहीं दिया, अस्सी भी नहीं दिया, तो अपन पैंतीस एम एल बता देंगे। ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है। फिर है ब्लीडिंग फेज, कि ब्लीडिंग कितने दिन तक होती है, एक से पाँच दिन होती है नॉर्मली किसी के भी, लेकिन कभी-कभी ये सात दिन तक भी जा सकती है ब्लीडिंग जो होती है menstrual cycle में वो। उसके बाद में अपन पढ़ेंगे कि ब्लीडिंग ड्यूरेशन कितनी होती है, तो टू टू सेवन डेज़ की होती है, ठीक है। और मोस्टली फीमेल में थ्री से five day. Okay, first menstrual cycle is, देख जो फर्स्ट प्यूबर्टी में जब लड़की गर्ल्स ये पंद्रह ईयर की होती है तब उसको फर्स्ट बार ब्लीडिंग होती है, तो उसको क्या बोला जाता है, Menarche. और जब फोर्टी नाइन या फिफ्टी के आसपास चली जाती है, वो लास्ट उसका menstrual cycle होता है, उसको बोलते हैं अपन मेनोपॉज। और इन दोनों के बीच की जो एज है उसको अपन बोल देंगे री reproductive age period. Reproductive is age period मतलब क्या होता है, इसमें री रिप्रोडक्टिव मतलब बार बार प्रोडक्ट, किसका प्रोडक्ट होता है, ओवम का होता है, वो Follicular बनते हैं, वो करते हैं, मतलब उस जब वो होगा कब तक, जब तक अपने ब्लीडिंग आती रहेगी, जब तक Ovulation होता रहेगा तब तक ओवम बनते रहेंगे। उस चीज़ को अपन बोलते हैं रिप्रोडक्टिव एज। ये अपने एक बार काम करनी है, menstrual cycle के बारे में नहीं है। फिर अपन पढ़ रहे हैं important point regarding menstrual cycle कि menstrual cycle में अपन क्या क्या मतलब मेंशन करेंगे जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो menstrual cycle continuous in reproductive age period and also known child bearing age period. ये मैंने fifty to forty nine year ये मैंने आपको बता दिया। रिप्रोडक्टिव एज को क्या बोलते हैं, चाइल्ड बियरिंग एज क्यों बोलते हैं अभी आप बोलोगे, क्योंकि इसी में जो फीमेल होती है वो बच्चों को जन्म दे सकती है, क्योंकि रिप्रोडक्टिव एज के अंदर उसमें ओवम बनेंगे, ओवम बनेंगे तभी कुछ आगे हो पाएगा, तभी ये इसको बोलते हैं चाइल्ड बियरिंग एज, ये ये होती है। Total menstrual cycle in year is about, अपन अट्ठाईस का नॉर्मल मान रहे हैं तो फिर ये कितने का हो जाएगा, एक ईयर में देखेंगे तो ये थर्टीन हो जाएगा। और टोटल इन menstrual age मतलब एक ईयर में देखेंगे अपन रिप्रो ये पूरे जैसे कि जितने ये फोर्टी नाइन ईयर की है और फोर फिफ्टीन ईयर से फोर्टी नाइन तक इसके पूरे menstrual cycle गिनेंगे अपन तो फोर फिफ्टी हो जाएंगे। Most menstrual blood is an waste wax waste explosive blood and it contain mucous membrane, dead endometrium cells, prostaglandin और माइक्रो ऑर्गेनिज्म। तो अपन को कोई पूछ ले कि ये जो menstrual cycle होता है, ये मतलब इसमें जो ब्लीडिंग होती है उसमें क्या क्या होता है, तो उसमें कुछ नहीं, ये जो ब्लड होता है वो है वेस्ट एक्सप्लोसिव ब्लड होता है। और इसमें क्या क्या, इसमें कंटेन क्या क्या होता है, म्यूकस मेम्ब्रेन होती है जो अंदर की ये uterus की मेम्ब्रेन होती है वो होती है, डेड endometrium जो बता दिया आपको पहले, प्रोस्टाग्लैंडिन्स होते हैं और माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं कुछ थोड़े जो नॉर्मल फ्लोरा फ्लोरा ऑफ वेजाइना होते वो। और नो ये इन्फेक्शन नहीं करते, ये टेम्परेचर मतलब यदि अपन कोई इन्फेक्शन होगा तभी टेम्परेचर चेंज होगा, तो इसमें ये बोला गया है कि इसमें टेम्परेचर चेंज नहीं होगा, ये नॉर्मल फ्लोरा होते हैं, ठीक है। इसके पे अब आगे पढ़ रहे हैं अपन मेंस्ट्रुअल ब्लड नेवर क्लोट। हाँ, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि menstrual blood never clot because of plasmin. ये जो अपन बोल रहे हैं कि ये बाहर आता है आउटफ्लो के दौरान, उससे पहले ये एक मतलब जो एक जगह आके इकट्ठा होता है तो या फिर ये जो लगातार फ्लो करता है तो ये क्लोट क्यों नहीं होता, तो ये क्वेश्चन बहुत आता है। तो प्ला इसमें क्या है, प्लाज्मिन होता है। प्लाज्मिन क्या करता है, ये कभी भी क्लोटिंग नहीं होने देता, ठीक है। और इसका कलर होता है डार्क रेड कलर। अब अपन पढ़ेंगे फेजेस ऑफ menstrual cycle जो इम्पोर्टेंट होती है अपन के लिए। तो देखो इतनी देर से आप अपन पढ़ ही रहे हैं ओवरी uterus ओवरी uterus, तो दो दो जगह अपन पढ़ेंगे ये कि एक ओवरियन फेज होती है, एक होती है यूटेराइन फेज, जो अपन अगली क्लास में पढ़ेंगे। Thank you.